किसी पर भी आँख बंद करके विश्वास ना करें, क्योंकि देखने पर नमक और चीनी का कलर एक ही जैसे होता है। साथियों बहुत बहुत स्वागत है एक और नई क्लास में। ये क्या नया बवाल आ गया भाई? चलो पार्ट नंबर 53 क्या पढ़ेंगे? औसत। आज एक नया टॉपिक है जिसका नाम है एवरेज। आ, हम कुछ व्यवहारिक एग्जाम्पल्स के साथ पढ़ेंगे, ठीक है? ऐसी कुछ चीजें की पिक्चर तो मैं नहीं लेके आया फिलहाल, लेकिन मैं बताऊँगा, आप समझदार हैं उतना समझ जाएँगे, है ना, क्योंकि इन सब चीजों में टाइम लगता है। एवरेज होता क्या है? नॉर्मल कोई भी चीज हम तब सीखते हैं, इंटरेस्ट तब लगता है जब वो हमारे जीवन से संबंधित हो, है ना। जैसे मान लीजिए कि चंद्रमा पे क्या हाल चाल है, वहाँ पे ग्रह उपग्रह गए, वहाँ पे क्या क्या हो रहा है, हमसे क्या ही मतलब है, हम लोग तो दौड़ना ही है खेते खलियाने रोड पे। तो हम लोग को अगर कोई यहाँ की चीजें दिखाए समझाए तो मजा आता है, है ना, क्योंकि हम देखें। जैसे मैं अभी एग्जाम्पल बताऊँगा एवरेज, इसका सबसे ज्यादा आप समझ सकते हो। आपने बाइक, कार, बस ये सभी देखा है, है ना, देखा है। अधिकतर 99% घरों में लगभग सबके घर में बाइक होती है, मोटरसाइकिल, एक्टिवा या वगैरह वगैरह जो कुछ भी, है ना। तो बाइक में क्या होता है, आपने सुना होगा कि मेरी बाइक भैया, आजकल जो नए जमाने की नए कंडीशन की बाइक आ रही है, वो कहते हैं ना अस्सी किलोमीटर पर घंटे की एवरेज देती है। सुने हो? हाँ, सुना है कि नहीं? अगर आपके पास कार है तो कहते हैं 10 से 15 लीटर, मतलब सॉरी, ये 10 किलोमीटर पर घंटे का एवरेज देती है, या 15 किलोमीटर या 20 किलोमीटर बहुत ही ज्यादा अच्छी है तो वगैरह वगैरह, डिपेंड करता है सिचुएशन पे, है ना। तो ये हो गई क्या बात एवरेज की, जो आप समझ सकते हो आसानी से, ठीक है। कि मान लीजिए आपने अपने बाइक में एक लीटर पेट्रोल डलाया और उससे एक लीटर पेट्रोल में आप अपने घर से खेत गए, खेत से अपने घर आए, और फिर घर से अगले दिन मार्केट गए, मार्केट से अपने घर आए, तेल होएगा खत्म, है ना। तो बाइक ने कितने का एवरेज दिया, कैसे कैलकुलेट करोगे? देखो भाई सिंपल सी बात है, खेत से आप घर गए, नहीं पहले घर से खेत गए, तो कुछ दूरी रही होगी, मान लो आधा किलोमीटर एक किलोमीटर। वहाँ का रोड हमारे खेत का, भाई कहते हैं ना लोग चाँद पे चले गए लेकिन हम अपने खेत तक नहीं जा सकते, ऐसी रोड होती है। तो वहाँ का रोड बड़ा डिफिकल्ट होता है, हमारे यहाँ स्पेशली ऐसा है, आपके यहाँ हो सकता है अलग हो। तो खेत का रोड गड़बड़ होता है, तो वहाँ जो बाइक का एवरेज होगा बहुत ही कम होगा क्योंकि रोड खराब होता है। लेकिन घर से फिर जब मार्केट गए तो मार्केट का रोड या मार्केट जाने का रोड आपके गाँव से निकलने के बाद पक्का हो सकता है, वहाँ पे एवरेज ज्यादा देती है। जानते हो कि नहीं? अगर रोड अच्छा है, खाली है, आप कोई भी गाड़ी चला रहे हो, अगर आप एक निश्चित स्पीड में चला रहे हो, ना बहुत तेज ना बहुत धीम, तो एवरेज बहुत अच्छा देती है। लेकिन अब कहो कि हम वही स्पीड मार्केट में भी चला देंगे, नहीं हमारी गाड़ी एवरेज कम देगी, तो कितने लोग का एवरेज खत्म हो जाएगा, उसी में दब के कुचल जाएँगे, है ना। तो हर जगह एक जैसे चलाया नहीं जा सकता है। मार्केट में मान लीजिए खूब भीड़ है तो क्या करेंगे, वहाँ लोगों का पांच किलोमीटर का पर घंटे का एवरेज देती, क्या करोगे, एकदम धीरे धीरे चलते हैं, है ना।
आजकल तो लोग ट्रेन भी हारन मारती है तब भी भागते रहते हैं, जहाँ क्रॉसिंग वगैरह नहीं रुकते हैं, तो क्या करोगे? ये सारी चीजें हम मैं क्यों बता रहा हूँ, कहानी का क्या मतलब है, मैं आपको एवरेज सिखा रहा हूँ, ठीक है। औसत यानी एवरेज जो हमारी लाइफ से संबंधित है। बाकी परिभाषा आप यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ पे लिखा गया औसत क्या है, एक ऐसी गणितीय मान्य संख्या जो दी गई संख्याओं के योगफल तथा दी गई संख्या के अनुपात से बनता है, यानी औसत बराबर कुल पदों का योग बटे कुल पदों की संख्या। आ, पहले मैं ये एक सवाल कराऊंगा जो आपसे संबंधित है। देखो यहाँ पे लगा भी है, आओ इसे मैं तुम्हें समझाता हूं। देखो बात क्या है, पहले समझ लो, फिर मैं अगला हल करके भी दिखाऊंगा नेक्स्ट पेज पे। कह रहा है कि यदि एक बस प्रयागराज से जा रही है सुल्तानपुर, ठीक है, प्रयागराज यानी इलाहाबाद पूर्व नाम, सुल्तानपुर यानी अवध का एक जिला। क्या कहती है भैया, ये बस जा रही है, टोटल कितना दूरी है दिखा है यहाँ पे लिखा है। तो अब जाते समय एक जैसे स्पीड में तो जाएगी नहीं। मान लीजिए कि प्रयागराज शहर छोड़ने के बाद भूपिया मऊ तक जो फोर लेन जगह है वहां पर वो जा रही है अस्सी की स्पीड में, लेकिन मैंने अस्सी नहीं दिखाया, मैंने कहा धीरे चलो जिंदगी बड़ी अनमोल है। मैंने यहाँ पे दिखाया है कि सौ किलोमीटर में से वो साठ किलोमीटर की जो दूरी है वो तीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जा रही। भैया हमारी उत्तर प्रदेश की रोडवेज बसें हैं जो खच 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 चलते हुए चलती हैं, वो ज्यादा तेज जाएंगी तो फिर ऊपर चली जाएंगी, धीमे धीमे चलती है ना। तीस किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से क्या है बस जा रही है। अब ये जो स्पीड है उतने में वो चालीस किलोमीटर चलती है। कितनी? चालीस किलोमीटर। जाना टोटल सौ है, याद रखना, टोटल कितना जाना है सौ। चालीस किलोमीटर जाना जा रही किससे? तीस की स्पीड से। बाकी कितना बचा? बाकी कितना बचा भाई? सौ किलोमीटर की दूरी में साठ किलोमीटर की दूरी तीस किलोमीटर प्रति घंटे से। उल्टा हो रहा, फिर से देखो, साठ किलोमीटर की जो दूरी है वो तीस की स्पीड में जा रही है, ठीक है, पहले साठ है, तो फिर आगे ये सेकंड इधर से शुरू हो जाता लाल वाले से। कह रहा है जो चालीस किलोमीटर की दूरी है उसमें बीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जा रही, तो फिर औसत ज्ञात कीजिए। भैया पहले तो तुम ये निकाल लो कि आखिर टोटल दूरी कितना है और टोटल समय कितना लग रहा है, क्योंकि आपको पता है यहां पर हमें चाल निकालना है बोल रहा है, तो चाल बराबर जानते हो एक सूत्र होता है, सबको पता होना चाहिए। चाल बराबर होता है भैया दूरी बटा समय, ये फार्मूला होता है। तो दूरी तो हमें दी गई है टोटल के सौ किलोमीटर है कह रहा है, लेकिन समय के बारे में कहीं जिक्र नहीं किया गया है। किया गया है? नहीं किया गया ना, कितना समय लग रहा है कहीं नहीं कह रहा है। तो क्या करोगे, समय कैसे निकालोगे भाई साहब? देखो समय का भी एक सूत्र होता है, समय बराबर क्या निकालोगे, यहां से क्रॉस मल्टीपल करो, इसके साथ आ जाएगा ये, इधर का ऐसे करोगे तो आपका जो समय बराबर है ना बच्चा, वो दूरी बटा चाल आ जाएगा। क्या आ जाएगा? दूरी बटा चाल।
ये समय बराबर है। तो चलो सबसे पहले हम पहले वाले में समय निकालेंगे। देखो समझने वाली बात है, भले एक सवाल करो या दो सवाल करो, इस टाइप के मैं इस क्लास में आज पाँच क्वेश्चन कराऊँगा, जिनको रियल में सीखना सिर्फ उन्हीं के लिए है, बाकी जो मजा लेने आए हैं ऐसे हवा हवाई वो जाए, उनसे हमसे कौन मतलब नहीं। सौ किलोमीटर की दूरी में साठ किलोमीटर की दूरी वो तीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ रही है। चल भैया, तो यहाँ पर समय हम दो समय निकालेंगे, क्योंकि इसमें दो भाग में स्पीड है ना। ये क्या लफड़ा यार, रोक दिया इसने वीडियो को, रुको चलाता हूं। ये मैं हाथ दिखा दूं, अंगुली दिखा दूं ना, चिढ़ जाता है ये, खटाक से बंद कर देता है नालायक। चलो कोई बात नहीं, आओ चलो ठीक है बढ़िया। चलो तो जो मैं हाथ दिखा दिया इसलिए, तो समय यानी टाइम टी वन बराबर निकालेंगे क्या, सूत्र क्या होता है, दूरी बटे समय। भाई साहब पहली जो 60 किलोमीटर की दूरी है, कितना है 60 किलोमीटर, स्पीड कितना है 30 किलोमीटर प्रति घंटे। भैया वो 30 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जा रहा है, तो अगर 60 किलोमीटर जाना तो दो घंटे लगेगा। सिंपल सा बात है, एक जीरो काट दो, दूसरा का जीरो यहां से लगा दो, दो कितना घंटे, यानी 60 की स्पीड में गया, 60 में नहीं गया 30 में गया, तो 60 किलोमीटर में दो घंटे लग गए। दूसरा एक समय और भी है टी टू, नीचे देखना आप टी टू, नीचे देखना भैया टी टू, टी टू देखो, कह रहा है कि इसमें से जो 40 किलोमीटर की दूरी है वो 20 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से दौड़ रही है, तो दूरी कितना है 40 किलोमीटर। भैया रखो कितना की स्पीड में, 20 में, ये भी कितना आ गया दो घंटे, यानी यहाँ सुल्तानपुर जाए में कितना घंटा लग गया, दो दो चार घंटा, है ना, कितना घंटा, चार घंटा। ठीक है, अब समझो, सिर्फ समझने वाली बात है, ये मिटा दूं नहीं, छोटा कर दो, क्या मिटाओगे, अभी उत्तर नहीं आया, उत्तर तो आएगा, बस आप समझो और देखते तो रहो ना प्यार फे ऐसे देखो, मगर प्यार से देखो। ये हो गया क्या समय। अब औसत चाल निकालना है, हाँ, अगर सिर्फ चाल बोलें तो चाल बराबर दूरी बटा समय, ओनली चाल। भाई साहब औसत चाल, जैसे चाल वैसे औसत चाल, थोड़ा सा अंतर हो जाता है। औसत बराबर होता है कुल पदों की संख्या बटे कुल पदों का मान, ऐसे कुछ होता है, बताता हूं देखो। तो सबसे पहले तो हम ये निकालेंगे क्या, भाई यहाँ बड़ा धूल है यार, इसको पोंछना पड़ेगा आज। तो हम क्या निकालेंगे भैया, औसत। क्या निकालेंगे, औसत चाल। औसत चाल बराबर निकालेंगे कुल, देखो चाल बराबर होता है दूरी बटा समय, चाल बराबर होता है दूरी बटा समय, तो औसत बराबर होगा total distance upon total time.
समझ रहे हो कि नहीं? हाँ, तो टोटल डिस्टेंस कितना है भैया? 100 किलोमीटर है, पहले ही कहा था। टोटल टाइम लगा चार घंटे, तो इनको हल कर लो भैया। देखो ये सौ बटा चार बराबर कितना हो जाए? पच्चीस। कितना आसान था ना। यानी ये अगर इतनी नौटंकी ना करके ये बस सिर्फ 25 की स्पीड में गई होती तब भी वो चार घंटा में पहुंच जाती। यानी जो हिया दौड़ा रहा साठ की स्पीड में ना जाता साठ में, ये हुआ से हुआ तक ससुरा पच्चीस में स्पीड में जाता तब वो चार घंटे में पहुंच जाता। तो हुआ क्या, साठ किलोमीटर नहीं यार तीस किलोमीटर, क्या कह रहा है, साठ किलोमीटर की दूरी तीस किलोमीटर की चाल से। अच्छा, यानी साठ किलोमीटर तीस की स्पीड में गया था और बाकी का चालीस किलोमीटर बीस की स्पीड में गया था। तो जो तीस और बीस का स्पीड था उसका एवरेज जो टोटल आया वो पच्चीस का आया। ठीक है, समझ गए। तो सौ किलोमीटर में अगर पच्चीस की स्पीड से गया होता तब भी चार घंटे में पहुंच जाता। तो ये क्या थी औसत की कहानी, पूरा कॉन्सेप्ट यहीं पे खत्म हो चुका है। अब सवाल तो लगेंगे स्पीड में, बिल्कुल, बस तो हमारी तीसरे में जा रही है, हम नब्बे की स्पीड में सवाल करेंगे। देखो कैसे कह रहा है, एक बस अयोध्या से कानपुर जिसकी टोटल दूरी माना गया लगभग 200 किलोमीटर है, तय करती है, जिसमें से वो 80 किलोमीटर की दूरी 40 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से तथा बाकी का 120 किलोमीटर की दूरी 60 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाती है। तो उसकी औसत चाल बताओ। बताओ जी, है ना इजी? देखो कितना इजी है, कैसे करेंगे। एक चीज और याद रखना, इक्कीस बाईस जुलाई तक समथिंग, इक्कीस जुलाई तक वैसे आसपास आपकी कुछ क्लासें यूट्यूब पर डिस्टर्ब रहेंगी, एक आध दो क्लास आएंगी, आप देखते रहना प्यार से, कोई दिक्कत की बात नहीं, ठीक है। जो कमेंट के चक्कर में परेशान है बच्चा, कमेंट के चक्कर में परेशान ना रहो, सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान दो, आपका उद्देश्य ओनली पढ़ाई होना चाहिए। कोई डाउट है नीचे नंबर में दिया हूं इतना मोटा मोटा, पूछो ना उस पर भेज के, पढ़ोगे तब पूछोगे ना, है ना। चलो तो सबसे पहले समय निकालेंगे, बिना समय के हम औसत चाल निकाल ही नहीं सकते हैं। तो पहले यहां मुख्य सूत्र को रखो, औसत चाल बराबर कुल दूरी बटा कुल समय। तो आपकी इंग्लिश में लिखूंगा तब की हिंदी में लिखा था, total distance upon total time. ठीक है भैया, तो पहले हम डिस्टेंस तो निकाल लें, इसमें दो दूरी की बात हो रही है, सॉरी टाइम की। टी वन निकालो। कह रहा है जो 200 किलोमीटर की दूरी थी जिसमें से वो 80 किलोमीटर की दूरी 40 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जा रही है, यानी कितना, 80 किलोमीटर। हमें समय निकालना है, समय बराबर दूरी बटा चाल। देखो, अगर चाल बढ़ गई, चाल बढ़ गई तो समय घट जाएगा, और चाल घट गई तो समय बढ़ जाएगा। भाई तुम्हें कहीं जाना है, अगर तुम 50 किलोमीटर पर घंटे की चाल से जा रहे हो, अगर 100 किलोमीटर जाना दो घंटे पहुँच जाओगे। अगर तुम 10 किलोमीटर अपनी स्पीड बना लो, 10 किलोमीटर प्रति घंटा, तब 10 घंटा लग जाएगा, है ना? हाँ? तो बस स्पीड अगर बढ़ेगी तो टाइम अपने आप घट जाएगा। तो दूरी कितना थी पहले? अस्सी। चाल कितना थी? चालीस। तो कितना घंटा लगा भाई साहब? दो घंटे लगा। दूसरा समय देखो टी टू क्या है? टी टू कहाँ है? कह रहा है कि 80 किलोमीटर का हिसाब तो हो गया। अगला कह रहा है जो बाकी का 120 किलोमीटर है वो 60 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जा रही है। भाई साहब इनको भी ऐसे निकाल लो 120 स्पीड कितना है? 60 तो दो आएगा, यानी ये भी कितना आया? दो घंटे। टोटल टाइम इसमें भी चार घंटे लग रहा है। कितना लग रहा है भैया? चार घंटे का समय लग रहा है। तो टोटल डिस्टेंस कितना है? 200 किलोमीटर, और टोटल टाइम लग रहा है चार घंटे, तो चार पंचे बीस, ज़ीरो, यानी स्पीड बन रही है 50 किलोमीटर प्रति घंटे। समझ में आया? एवरेज आया। ये है औसत चाल, क्योंकि चाल अलग अलग है। जाना हमें एक शहर से दूसरे शहर है, तो ऐसा थोड़ा है कि हम आसमान में उड़ रहे हैं, यहाँ से बैठा तो भैया 120 में चले गए, डायरेक्ट ले जाकर लड़ा दिए वहाँ बस अड्डा में, इस बस अड्डा से उस बस अड्डा। अरे बीच में इंसान मिलेंगे, जानवर मिलेंगे, प्राणी मिलेंगे, कहीं मार्केट मिलेगी। हमारे लोकल ड्राइवर तो बस वाले ढाबा पे ले जाकर रोकेंगे, चाय करेंगे, कुछ लोग सुसु करेंगे, सब कुछ करेंगे, तब बढ़ेंगे ना इसे। समझ रहे हो कि नहीं? इसमें बुरा लगने वाली कौन सी बात है? रियलिटी है, है ना? हम सब भारत के लोग हैं। चलो, तो ये समझ में आया सभी को ना? तो एक स्पीड में गाड़ी कहीं भी नहीं जाती। आप कहीं भी यात्रा करते हो, कोई बस है, ट्रेन है या कुछ भी है, तो उसकी सेम स्पीड नहीं होती है, सिचुएशन पर डिपेंड करता है, है ना? समझ गए ना? चलें तो एवरेज चाल, एवरेज चाल का यह मतलब है एक औसत, यानी हम पहले जो 80 किलोमीटर थी वो तो 40 किलोमीटर की स्पीड में गए, लेकिन फिर ड्राइवर को लगा नहीं बड़ा रात हो रही है, टाइम ज्यादा हो रहा है, उसने स्पीड बढ़ा दिया 60 किलोमीटर प्रति घंटा, तो थोड़ा और जल्दी हो गया। इसलिए जो एवरेज बना, देखो दो स्पीड है यहाँ पर, एक स्पीड तो थी 40 किलोमीटर प्रति घंटा और एक स्पीड थी 60 किलोमीटर प्रति घंटा, लेकिन इनका जो औसत बना वो 50 का बना। एवरेज हमेशा दो संख्याएँ जो दी रहेंगी या कितनी भी संख्याएँ, उनके बीच वाली संख्या होती है, अधिकांश बीच वाली, जिसे आप माध्यिका भी कहीं कहीं कह सकते हो, लेकिन मैं हर जगह नहीं बोल सकता हूँ। जैसे मैं बताऊँ इसको छोड़ के थोड़ा सा अलग तरह का सवाल, जैसे मैं तुम्हें अलग तरह का सवाल बताऊँ, ऐसा भी होता है क्वेश्चन। जैसे मान लो कि ऐसे लिखा है, इसमें कहा है कि इसका औसत बताओ, इसका एवरेज क्या होता है जानते हो? इसका एवरेज तुम बिना कुछ कहे दो इधर छोड़ के दो इधर कहे तो तीन होगा। पता है कैसे? कैसे होगा जानते हो? बताता हूँ, देखो। भाई साहब, औसत का जो सूत्र होता है नॉर्मली वो क्या होता है? कुल पदों का योग बटे कुल पदों की संख्या। ठीक है, ये सूत्र होता है। आप कहोगे अभी तो उधर वो लिख रहे थे, वो चाल का सूत्र था। कुल मिला के चाहे जिस रूप में है, अगर ये पैसा रुपया की बात हो रही तो आप कुल पैसा लिखोगे, कुल खर्च, समझ रहे हो? बस ये टोटल जोड़ के ही निकाल, हिसाब निकलता है, बस इतना मतलब है। बाकी ये क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये शब्द बदल जाते हैं। तो कुल पदों का योग बटे कुल पदों की संख्या। तो कुल पदों का योग मतलब इन सबको जोड़ लो आपस में। तो दो एक तीन तीन छह चार दस पांच पंद्रह, कितना आया? पंद्रह। और कुल पदों की संख्या कितने पद हैं टोटल? तो पांच पद हैं, तो पांच से भाग दे लो भैया, तो पांच तिया पंद्रह, फाइनल में कितना आ गया? तीन। देखो मैंने तुम्हें बता दिया था पहले ही कि एवरेज क्या आएगा, तीन आएगा। आया ना? बात समझ में आई ना? हाँ, औसत के चार से पांच वीडियो मिलेंगे। तिरपन नंबर पार्ट है विंटर बैच का, टोटल फ्री क्लास है, यूट्यूब पर कंडीशन अप्लाई है। कंडीशन ये है कि आप सारा क्लास ऑनलाइन देखेंगे, कभी भी वीडियो डाउनलोड नहीं करेंगे और प्रत्येक दिन प्रत्येक क्लास को लाइक करेंगे, चाहे लाइव मिलेगी चाहे रिकॉर्डिंग मिलेगी, ईमानदारी से पढ़ेंगे बस, हमें पढ़ने से मतलब है, लाइव और रिकॉर्डिंग से नहीं मतलब है। ठीक है, कोई डाउट होगा कमेंट में पूछोगे, नहीं अगर वहां हल हो रहा है, टाइम लग रहा है, व्हाट्सएप पे भेजिए। अगर आप मेरे बताए अकॉर्डिंग पढ़ेंगे तो हम व्हाट्सएप पे डाउट आपका क्लियर करेंगे, लेकिन शर्त यह है कि रियलिटी में ऐसे करो तो अगर आपने वीडियो डाउनलोड कर लिया, आपने वीडियो के साथ इधर उधर कर दिया, तो फिर ऐसा कंडीशन पे नहीं हो सकता है। ठीक है, वीडियो पूरा ना देखा, इधर उधर किया, तो बीच बीच से कुछ नहीं आने वाला। ठीक है, बाकी इंक्वायरी के लिए नंबर पे संपर्क करिएगा, हम आपके लिए उपलब्ध हैं जनाब, हम जी आपके लिए रहे, समझ रहे हो? हाँ सही है, चलो ज्यादा नहीं हो गया कुछ, चलो क्या कह रहा है अगला। एक बस लखनऊ से प्रयागराज कुल 200 किलोमीटर की लगभग दूरी है, जिसमें से वो 60 किलोमीटर की दूरी 30 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलती है। आप थोड़ा शॉर्टकट में करूंगा, ठीक है भैया। 60 किलोमीटर की जो दूरी है उसकी स्पीड है 30 किलोमीटर पर घंटा। बाकी की जो 140 किलोमीटर की दूरी है उसकी स्पीड हो जाती है 70 किलोमीटर पर घंटा। ठीक है, तो कह रहा है एवरेज चाल क्या है, औसत चाल क्या है, बताओ। आसान है कि नहीं? अब उतना लंबा नहीं खींचूंगा मैं जितना लंबा पहले किया था। निकालो भैया एवरेज बराबर एवरेज स्पीड, एवरेज स्पीड कितना होगा? कुल दूरी बटे कुल समय। कुल दूरी 200 किलोमीटर है, समय कुल कितना लगेगा? अगर 60 किलोमीटर 30 की स्पीड में जा रही दो घंटे लगा, और ये 70, इसमें भी दो घंटे। आप कहोगे ये तो सेम सवाल हो जा रहा है सब एक जैसे, कोई बात नहीं, लगाना आसान हो जाए, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है।
तो चार घंटे लग रहा है। यहाँ भी जो एवरेज स्पीड थी कितनी थी? पचास की थी। यानी आप ये देखो कि एक स्पीड में तो सत्तर की स्पीड में गया उड़ के, दूसरे में क्या किया इसने साठ किलोमीटर तीसरे की स्पीड में चलाया, तो इनका जो औसत बना पचास का बना। समझ रहे हो कितने का बना? पचास किलोमीटर प्रति घंटे का बना। अगला बताओ, कह रहा एक बस जो गोरखपुर से लखनऊ जाती है, मान लो लगभग दूरी इनकी है 400 किलोमीटर। ये मैं कहीं की रियल डिस्टेंस नहीं बता रहा हूं आपको, सिर्फ क्वेश्चन करने के लिए एक मानक कुछ भी माना गया बस, ठीक है। कह रहा जिसमें से वो 100 किलोमीटर की दूरी को 50 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से, हम शॉर्टकट में करूंगा अब, बाकी दो सवाल में विस्तार से बताया हूं। 100 किलोमीटर में वो जाती है 50 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से, तथा बाकी की जो 300 किलोमीटर है उसको वो जाती है 100 किलोमीटर पर घंटे की चाल से, मतलब उड़ करके। तो पूछ रहा है कि उसकी औसत चाल क्या है। भैया एवरेज स्पीड क्या होगा? Total distance upon total time. तो total distance 400 kilometre, total time कितना लगेगा? यहां पे देखो पचास दूना सौ, अगर 50 की स्पीड में 100 किलोमीटर जा रही तो दो घंटे लगा, और 100 की स्पीड में 300 किलोमीटर जा रही तीन घंटे लगा, यानी पांच, टोटल पांच, तो पांच अठे चालीस, यानी एवरेज स्पीड कितना बना भैया? 80 किलोमीटर पर घंटा। बात पक्की, क्लियर, नो डाउट किसी को? चलो सभी लोग कर लोगे। कुछ बच्चे कमेंट के चक्कर में पड़े हैं, भैया कमेंट के चक्कर में ना पड़ो बाबू, कमेंट के चक्कर में कितने लोग बर्बाद हो जाते हैं। अब पढ़ाई पे ध्यान दो, पढ़ाई पे ध्यान दो, मेरा टारगेट सिर्फ पढ़ाना है। कमेंट में तुम गरिया रहे हो कि चैटिंग कर रहे हो, मस्ती कर रहे हो, तुम जानो, तुम्हारा काम जाने। कुछ बच्चे हमसे कहते हैं सर आपकी क्लास में बच्चे कमेंट में बहुत कुछ बोलते हैं, बतलाते हैं, तो मैं क्या कर सकता हूं? जिन्होंने अपना भाग्य, अपना जिंदगी, फ्यूचर बर्बाद करने का खुद ठेका ले रखा हो, उनका मैं क्या कर सकता हूं? कुछ नहीं कर सकता हूं। अगर तुम्हें सुधारना है तुम पढ़ाई पे ध्यान दो, तुम क्लास देखो, कमेंट में आग लगा दें, तुमसे क्या मतलब है, जो मर्जी करने दो उन्हें, ठीक है। चलो तो समझ गए। चलो अगला क्या कह रहे हैं, एक बस गोरखपुर से बलिया तक जाती है जिसकी दूरी लगभग माना 300 किलोमीटर है, और जिसमें से वो 120 किलोमीटर की दूरी 60 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाती है, ठीक है। 120 किलोमीटर की दूरी 60 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाती है, तथा बाकी की जो 180 किलोमीटर की दूरी है वो 90 की स्पीड में उड़ के जाती है भैया। तो बताओ औसत चाल, इसको तुम खुद से करोगे, ये होमवर्क रहेगा। ऑप्शन ले लो भैया, ले लो 70 किलोमीटर पर घंटा है औसत, या पैंसठ, या नब्बे या डी वाला है नॉन ऑफ़ दीज. ये आने वाली विंटर बैच की अगली छह सात क्लासें छोटी छोटी होंगी, लगभग दस क्लास या फिर आठ क्लास जो भी। आपको पढ़ाई पे ध्यान देना है, क्लास छोटी बड़ी से नहीं मतलब। आज औसत का आपने एक टाइप पढ़ लिया है ना, अगली नेक्स्ट क्लास में मैं आपको ये पढ़ाऊँगा औसत का सेकंड टाइप जो समय दूरी पर आधारित होगा। कैसे? ये जैसे मोनो की बाइक तीन लीटर पेट्रोल में 120 किलोमीटर चलती है, तीन लीटर पेट्रोल भराएँ तो 120 किलोमीटर गए एंजॉय करके आए दौड़ भाग के, तो बताओ एक लीटर पेट्रोल में बाइक कितना गई? इसी को बोलते हैं गाड़ी का एवरेज। ठीक है, समझ रहे हो? इसी को क्या बोलते हैं? गाड़ी का औसत बोलते हैं, एवरेज बोलते हैं। समझ गए? तो ये टाइप का मैं अगली क्लास में कराऊँगा और उसके आने वाली अगली क्लास में और भी टाइप है। अब ये मत कहना इसी में सब करा दो, इसमें नहीं कराऊँगा सब, क्योंकि आप लोग ज्यादा बड़ी क्लास देखते नहीं हो। अगला होगा खान पान पर आधारित, खब्बू लोगों वाला प्रश्न होगा अगला कि देखो किसी का नाम होगा तो चिढ़ना नहीं, भले तुम ना खाते हो इतना, ठीक है। मंगलवार को इतना रोटी खाता है, सोमवार को इतना खाता है, बुधवार को इतना खाता है, तो एवरेज कितना रोटी खाता है? मान लीजिए कि हमें एक महीना की रोटी खरीद के लाना है, वैसे ऐसा होता नहीं है लेकिन तुम्हें समझाने के लिए बता रहा हूं। तो एवरेज पता रहे ना कोई कितना खाएगा, हम्म, तभी तो लाएँगे ना उस हिसाब से, उसी हिसाब से राशन चलेगा ना। तो ये सब अगली तीसरी वाली क्लास में होगा आने वाला। ये था एवरेज का पार्ट फर्स्ट, ठीक है। तो थैंक यू, बहुत बहुत थैंक यू. नेक्स्ट क्लास का इंतजार करिएगा और क्लास को लाइक शेयर जरूर करना अपने दोस्तों को, जिससे सही लोगों को क्लास मिल पाए और आप सीख पाओ। ठीक है भैया, थैंक यू।